नमस्कार दोस्तों भक्ते नगरी यूट्यूब चेनल में एक बार फिर से आप लोगों का हर्तिक स्वागत है महाशिवरात्री पर्व बहुत खास होता है यह पर भगवान शिव एवा माता पार्वती के मिलन का महापर्व होता है इस वरत को करने से धन वयभव, सौभाग, सुक समरिद्धी, आरोग एवं संतान की प्राप्ती होती है भगवान शिव को आशुतोष यानि सिग्र प्रशन होने वाला देवता कहा जाता है कहते हैं कि भगवान शिव सचे मन से जल अरपित कर देने मातर से ही प्रसन हो जाते हैं देवों की देव महादेव के महाशिवरात्री वरत बहुत ही खास महत्व होता है भगवान श्री राम ने भी इस वरत को रखा था इसकन पुरान में भी बताया गया है कि चाहे सागर सुख जाए, हिमाले तूट जाए, परवत विचलित हो जाए पर यह सत्य है कि शिवजी का वरत कभी निस्पल नहीं होता है भगवान शिव की आराधना करने से सारे दोस दूर हो जाते हैं और कश्टों से भी मुक्ति मिल जाती है बहुत ही सरलविधी से पुझा करके भी आप भगवान भोले नात को प्रसंद कर सकते हैं इस साल यानी 2021 में महा शिवरात्री का पर 11 मार्च को है जो की कई सुब संयोग से भड़ा है इस दिन एक ही मकर राशी में चार बड़े ग्रह सनी, गुरु, बुद्ध तथा चंद्र, धनिष्टा नक्षत्र में होंगे जिनकी कुंडली में काल सर्प योग है वह इसकी सांती इस दिन करवा सकते हैं इस योग में भगवान शिव की पुजा का विशेश महत्व रहेगा महा सिवरात्री में रुद्रा विशे करना भी बहुत ही सुब माना जाता है सिवजी की कृपा से सारे कष्ट दूर होते हैं तो दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करे, कमेंट करे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जे भूले नात हर हर महादेव